जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। तो आज की वीडियो हम लेकर आए हैं आपके लिए एमपी जीके के बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण यह क्वेश्चन आंसर है मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित। और जो भी MP JAIL PRAHARI या MP POLICE की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण यह वीडियो है, अंत तक जरूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएँ और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ें। टेलीग्राम ऐप में आपको जो है सर्च करना है आईएएस स्टडी ट्रैक, यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडीएफ फाइल रहती है वह हम टेलीग्राम ग्रुप में आपके लिए उपलब्ध कर देते हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। तो चलिए यहाँ पर अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, क्या है? ओमकारेश्वर किसके लिए प्रसिद्ध है? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर यहाँ पर आपके लिए बताना है। सिद्धनाथ मंदिर, शंकराचार्य की गुफाएं या महादेव मंदिर या उपरोक्त सभी। तो आपको यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह है क्या है? वह विकल्प नंबर डी यानी कि उपरोक्त सभी आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा कि ओमकारेश्वर किसके लिए प्रसिद्ध है। तो सिद्धनाथ मंदिर, शंकराचार्य की गुफाएं और महादेव मंदिर जो है उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किस शासक ने गुजरी महल का निर्माण करवाया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो बताइए क्वेश्चन नंबर दो का यहाँ पर राइट आंसर। अकबर, सूरज सेन, मानसिंह या तेजकरण। तो गुजरी महल है जो, इसका जो निर्माण है वह किसने करवाया था? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी, मानसिंह जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। इन्होंने गुजरी महल का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में रामगढ़ मंडला की रानी ने किसके साथ युद्ध किया था? तो किसके साथ युद्ध किया था यह बताना है। मुगल, मराठा, अंग्रेज या उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर तीन का यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? जो रामगढ़ मंडला की रानी थी इन्होंने किसके साथ युद्ध किया था? तो आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी में अंग्रेज जो है आपके यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्या है कि मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में मुख्य रूप से कोरकू जनजाति पाई जाती है? तो कोरकू जनजाति बताना है किस क्षेत्र में पाई जाती है, पूर्व के जिलों में, पश्चिम के जिलों में, दक्षिण के जिलों में या उत्तर के जिलों में। क्वेश्चन नंबर चार का यहाँ पर राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा कि कोरकू जनजाति है जो यह मुख्य रूप से कहाँ पर पाई जाती है, तो आपका किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी में क्या है कि दक्षिण के जिलों में, दक्षिण के जिलों में कोरकू जनजाति पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि निम्न में से किस जनजाति के निवास को सहराना कहा जाता है? तो वह कौन सी जनजाति है? भील, गौड़, सहरिया या कोरकू। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का यहाँ पर राइट आंसर बताना है कि निम्न में से वह कौन सी जनजाति है जिसके निवास को क्या कहा जाता है? सहराना कहा जाता है। तो सहराना कहा जाता है सहरिया। सहरिया जो जनजाति है इसके निवास को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? सहराना। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है कि मध्य प्रदेश में निवास करने वाली किस जनजाति में घोटुल व बाड़ा परंपराएं पाई जाती हैं? तो वह कौन सी जनजाति है मध्य प्रदेश की जिसमें घोटुल व बाड़ा जो परंपराएं हैं यह पाई जाती हैं? सहरिया, गौड़, कोरकू या भील। तो क्वेश्चन नंबर छः का यहाँ पर आपके लिए राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश में निवास करने वाली किस जनजाति में घोटुल और बाड़ा जो परंपराएं पाई जाती हैं? तो आपका राइट आंसर है गौड़। गौड़ आपका यहाँ पर विकल्प नंबर जो बी है यहाँ पर वह राइट आंसर होगा। जो गौड़ जनजाति है इसमें प्रथाएं पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है कि तानसेन मध्य प्रदेश के किस राजा के दरबार में थे? तो आपका राइट आंसर यहाँ पर बताना है क्वेश्चन नंबर आठ का क्या होगा? जीवाजी राव सिंधिया या मल्हार राव होलकर या रामाचंद्र रामा राम राजा रामचंद्र या राजा भोज। क्वेश्चन नंबर आठ और आठ का यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह है विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी में क्या है? राजा रामचंद्र। राजा रामचंद्र आपको यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है तानसेन किस वंश के राजश्रेय में थे? तो क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर बताना है, किस वंश के राजश्रेय में थे? बघेल वंश या बुंदेल वंश, परमार वंश या बाक वाकाटक वंश? बताइए। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर बताना है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है क्या है? बुंदेल वंश। बुंदेल वंश यानी कि विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। बुंदेल वंश के राजश्रेय में थे कौन? तानसेन। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है कि भोपाल राज्य को भारतीय संघ में कब शामिल किया गया? तो कब शामिल किया गया था भोपाल राज्य को भारतीय संघ में? 10 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास, एक जून उन्नीस सौ उनचास, नौ नवंबर उन्नीस सौ उनचास, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनचास। तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है विकल्प नंबर बी। विकल्प नंबर बी में क्या है कि एक जून उन्नीस सौ उनचास आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा। एक जून उन्नीस सौ उनचास को भोपाल राज्य को भारतीय संघ में शामिल किया गया। अगला क्वेश्चन है क्या है कि प्राचीन भारत में सती प्रथा के प्रचलन का प्रथम साक्ष्य मध्य प्रदेश में कहाँ से प्राप्त हुए? चार विकल्प हैं, जल्दी से कमेंट में आंसर बताएं क्या होगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर।
मंदसौर, तिगवा, विदिशा या ईरण। तो जो प्राचीन भारत में सती प्रथा के प्रचलन का प्रथम साक्ष्य मध्य प्रदेश से कहाँ से प्राप्त हुआ? तो आपका राइट आंसर होगा एरण। एरण आपके यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है कि बांधवगढ़ का किला किस जिले में है? तो आपके यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? बांधवगढ़ का जो किला है यह किस जिले में है? तो आपका राइट आंसर होगा उमरिया। उमरिया यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा, यहाँ पर जो वो विकल्प दिया नहीं है। उमरिया जो है बांधवगढ़ अभ्यारण्य जो है उमरिया में है, तो बांधवगढ़ का किला कहाँ पर है? यह भी उमरिया में स्थित है। अगला क्वेश्चन है क्या है कि मध्य प्रदेश में किस प्रकार की वन पाई जाती हैं? चार विकल्प हैं आपके सामने, उष्ण कटिबंधीय या उपोष्ण कटिबंधीय, शुष्क कटिबंधीय, सदाबहार वन। तो चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर बताना है, मध्य प्रदेश में किस प्रकार की वन पाई जाती हैं? तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह है विकल्प नंबर एक, यानी कि उष्ण कटिबंधीय। उष्ण कटिबंधीय विकल्प नंबर एक जो है यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत का वन प्रबंधन संस्थान मध्य प्रदेश में कहाँ पर होगा? बताइए, इंदौर में, भोपाल में, ग्वालियर में या रीवा में? क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर बताना है कि भारत का वन प्रबंधन संस्थान जो है मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? भोपाल आपके यहाँ पर विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से नर्मदा नदी पर कौन सा बांध नहीं बना है? चार विकल्प हैं आपके सामने, तो बताइए राइट आंसर। गांधी सागर बांध, बरगी बांध, इंदिरा गांधी इंदिरा सागर बांध या ओमकारेश्वर। तो यहाँ आपसे पूछा है कि नर्मदा नदी पर कौन सा बांध नहीं बना है, तो आपका राइट आंसर होगा, क्या होगा राइट आंसर? गांधी सागर बांध, विकल्प नंबर एक जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश डाक तार परिमंडल का गठन कब हुआ? तो कब हुआ था? उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ सतहत्तर में। क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर बताना है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर सोलह है जो, इसका जो राइट आंसर है वह क्या है? तो इसका राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, उन्नीस सौ बासठ आपका जो है राइट आंसर होगा, उन्नीस सौ बासठ। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश का प्रथम समाचार पत्र है ग्वालियर अखबार, महाकौशल, नवभारत या नई दुनिया। तो मध्य प्रदेश का जो प्रथम समाचार है, समाचार पत्र है, वह कौन सा है? ग्वालियर अखबार जो है आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन कि इंदौर से प्रकाशित उन जो है अठारह सौ चवालीस में कौन सा समाचार पत्र? मालवा अखबार, इसके संपादक बताना है कौन थे, कौन थे इसके संपादक पंडित प्रेम नारायण, पंडित सुंदर सुंदरलाल शर्मा या अंबिका चरण शुक्ल या प्राण चड्डा। तो बताइए राइट आंसर। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, यानी कि पंडित प्रेम नारायण आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, पंडित प्रेम नारायण। अगला क्वेश्चन है, माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई? तो जो है माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता विश्वविद्यालय है, इसकी स्थापना कब की गई? क्वेश्चन नंबर 19 का यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर बी, विकल्प नंबर बी आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, क्या है मध्य प्रदेश उच्च शिक्षा अनुदान आयोग की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर मध्य प्रदेश उच्च शिक्षा अनुदान आयोग की स्थापना कब की गई? तो चार विकल्प हैं आपके सामने, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है उन्नीस सौ तिहत्तर। उन्नीस सौ तिहत्तर जो है यहाँ पर विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का यह विश्वविद्यालय यूनेस्को द्वारा मेगा यूनिवर्सिटी का दर्जा प्राप्त कर चुका है। तो आपके लिए मध्य प्रदेश का वह विश्वविद्यालय बताना है, बताइए कौन सा विश्वविद्यालय जो यह दर्जा प्राप्त कर चुका है यूनेस्को द्वारा, कौन सा मेगा यूनिवर्सिटी का दर्जा? तो देवी अहिल्या विश्वविद्यालय, राजा भोज मुक्त विश्वविद्यालय, माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय या विक्रम विश्वविद्यालय। तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह है विकल्प नंबर बी। विकल्प नंबर बी में क्या है? राजा भोज मुक्त विश्वविद्यालय आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कस्तूरबा गांधी विश्वविद्यालय कितने हैं? कस्तूरबा गांधी विद्यालय बताना है मध्य प्रदेश में एक सौ पैंसठ, एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचासी या दो सौ सात। तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर एक सौ पचासी, एक सौ पचासी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, एक सौ पचासी विकल्प नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, तकनीकी शिक्षा के क्षेत्र में विश्व बैंक परियोजना के तहत प्रदेश के कुल कितने महाविद्यालय शामिल किए हैं? तकनीकी शिक्षा के क्षेत्र में विश्व बैंक परियोजना के तहत प्रदेश के कितने विद्यालय जो हैं शामिल किए गए हैं? तो आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी, सात आपके यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा सात। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस भाषा का प्रथम विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश 2012 में खोला गया? उर्दू, संस्कृत, हिंदी, इनमें से कोई नहीं।
राइट आंसर आपका होगा यहाँ पर कि जो है निम्न में से किस भाषा का प्रथम विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश 2012 में खोला गया? तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर सी हिंदी आपके यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के बीना से राजस्थान तक जो कोट राजस्थान कोटा जाने वाली रेल मार्ग है, इसका निर्माण कब हुआ था? अठारह सौ सड़सठ, अठारह सौ नब्बे, अठारह सौ पंचानबे, अठा उन्नीस सौ। तो आपका राइट आंसर है अठारह सौ पंचानबे, विकल्प नंबर सी जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। अठारह सौ पंचानबे में मध्य प्रदेश से बीना, मध्य प्रदेश के बीना से राजस्थान कोटा जाने वाले रेल मार्ग का जो है निर्माण हुआ था उन्नीस अठारह सौ पंचानबे। अगला क्वेश्चन है कि गौड़ जनजाति की व्यवसाय के आधार पर निम्न उपजातियां हैं। आंसर आपके लिए कमेंट में बताना, चैलेंज प्रश्न है यह आपके लिए, चैलेंज प्रश्न है, बताइए इसका क्या होगा राइट आंसर। राइट आंसर क्या होगा कमेंट में बताना है। और अगर आपने जो है लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर लें और जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वीडियो को, और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं इसका आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का कि गोंड जनजाति की व्यवसाय के आधार पर निम्न उपजातियां हैं, तो कितनी हैं बताइए। और अगर अभी तक आपने जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसी प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप जो है घंटी को दबाएँ और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को जो है शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।